हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है dr Rachana Jasani और मैं हूँ एक किडनी की डाइटिशियन। किडनी की डाइटिशियन वो होती है जिन लोगों को किडनी की प्रॉब्लम होती है, उन्हें आहार न्यूट्रिशन किस तरह से लेना चाहिए वो सिखाती है। आज मैं जो है वो dialysis पेशेंट्स के लिए pakoras की रेसिपी जो है आपके लिए लेकर आ रही हूँ। ये pakoras की रेसिपी जो है वो होने वाली है कम्प्लीटली हेल्दी, क्योंकि इसमें है minimal amount of fats, high in proteins, less in salt as well as low in potassium. आइए बढ़ते हैं हमारी रेसिपीज़ की तरफ। तो पहली रेसिपी जो है वो है Soya onion pakoras. यहाँ पर आप देख पाएंगे कि सबसे पहले मैंने लिया है एक चम्मच चने का आटा यानी कि बेसन। इसमें मैं डालने वाली हूँ एक छोटी सी चुटकी आयोडाइज नमक, चुटकी ऑफ हल्दी, एक छोटी सी चुटकी रेड चिली पाउडर, हींग और इसी के साथ साथ मैं डालने वाली हूँ रोस्टेड जीरा पाउडर। अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी टू टेबल स्पून्स ऑफ लंबे कटे हुए अनियन। अब हम इसमें डालेंगे हल्का सा पानी और एक इसका गाढ़ा सा बैटर रेडी कर देंगे। इसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो कि है डीफैटेड सोया ग्रैन्यूल्स। आप डीफैटेड सोया चंक्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आपको उन्हें बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद आपको उन्हें अच्छे से पीस लेना पड़ेगा ताकि उसकी पेस्ट हो जाए। अगर मैं सोया ग्रैन्यूल्स डालती हूँ तो मुझे उसके पीसने की ज़रूरत नहीं होती है। इस तरह से देखिए मैं इसको बिल्कुल भी डीप फ्राई नहीं करने वाली हूँ। मैंने एक नॉन स्टिक अपम स्टैंड के ऊपर मेरे ये जो अनियन pakoras है उनको मैंने डाल दिया है और हर एक वेल में मैं केवल और केवल एक से दो बूंद तेल ही डाल रही हूँ। और आप यहाँ पर देख पाएंगे इतने कम तेल में भी हमारी ये जो pakoras है वो कितने क्रिस्पी हो रहे हैं और अच्छे से सुनहरे भी हो रहे हैं। और ये हमारी रेसिपी जो है वो रेडी हो चुकी है। इस रेसिपी को आप धनिया पुदीने की चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं हमारी सेकेंड रेसिपी की ओर जो कि है soya methi pakoras. यहाँ पर हमारी प्रोसेस जो है वो सेम रहने वाली है। मैंने लिया है एक कप चने का आटा, वन फोर्थ कप मेथी लीव्स। अगर आपका पोटेशियम ज़्यादा रहता है तो आप मेथी को लीच कर सकते हैं। लीचिंग की प्रोसेस जो है वो आपको अगले वीडियो में ज़रूर दिखाई जाएगी। इसके साथ साथ मैंने इसमें डाला है आयोडाइज नमक, हल्दी, मिर्ची, हींग। और अब आप देख पा रहे हैं मैं इसमें डालने वाली हूँ two tablespoons of boiled soya granules. अब मैं इसमें डालूंगी पानी और एक गाढ़ा सा बैटर जो है वो रेडी कर लूँगी। ये मेरा बैटर जो है इसको मैं अगेन अपम स्टैंड के अंदर डाल दूंगी और उसके बाद हम हमारे pakoras को जो है ऑलमोस्ट फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए पकने के लिए रख देंगे हमारे गैस के ऊपर। यहाँ पर अगेन आप देख पाएंगे बहुत कम ऑयल से बहुत ही अच्छे क्रिस्पी सुनहरे आपके pakoras जो है वो हो सकते हैं। अब अगर आपको मेरी चैनल ये अच्छी लगी हो, मेरा ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो I would request you please मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ साथ हमारी ये रेसिपी जो है वो रेडी हो चुकी है। अगर आप आगे ऐसे कोई भी रेसिपीज़ देखना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर दिखाइए। और प्लीज़ आप हमारी अगली रेसिपी की ओर बढ़ते हैं। ये है soya corn pakoras. इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है चने का आटा, जिसमें मैं डालने वाली हूँ तीन टेबल स्पून्स ऑफ बॉइल्ड कॉर्न। इस बॉइल्ड कॉर्न को अगर आप चाहे तो क्रश भी कर सकते हैं। इसी के साथ साथ मैं डालने वाली हूँ two tablespoons of बॉइल्ड सोया ग्रैन्यूल्स, चुटकी भर आयोडाइज्ड नमक, इसी के साथ साथ हल्दी, मिर्ची। आप बार बार देखेंगे कि मैं आपको बता रही हूँ कि मैं आयोडाइज नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ। क्योंकि ये Dialysis पेशेंट्स है, इसीलिए आयोडाइज नमक का इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। इसके बाद मैंने डाला था हींग, तेल और अब मैंने दो टेबल स्पून ऑफ इसमें पानी डाला है ताकि इसका बैटर जो है वो हल्का सा गाढ़ा हो जाए। ध्यान रखिए कि इस बैटर को बिल्कुल भी रनिंग या फ्लूइड नहीं बनाना है। ये देखिए, इसको भी अगेन मैं अपम स्टैंड के ऊपर जो है वो मैं उसको डाल रही हूँ और बिल्कुल कम तेल की आवश्यकता पड़ती है। ये सारे pakoras जो है वो बिल्कुल अच्छे, टेस्टी और क्रिस्पी निकलते हैं। यहाँ पर हमको ये ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर आप लेना चाहें तो आप तेल के बदले काऊ घी का भी ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं हमारी लास्ट रेसिपी की ओर, जिसका नाम है Soya rice pakoras. इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है चने का आटा एक cup, one fourth cup of cooked rice. आप चाहे तो बासमती राइस इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई भी चावल जो आपके घर पर बना हुआ होता है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मैंने डाले हैं two tablespoons of boiled soya granules, चुटकी भर आयोडाइज नमक, पिंच ऑफ हल्दी, रेड चिली पाउडर। इसी के साथ साथ मैंने डाली हुई है हींग। हींग जो है वो बहुत अच्छी है डाइजेशन के लिए, इसीलिए Dialysis पेशेंट्स को इसका इस्तेमाल करना काफ़ी अच्छा रहता है उनके हेल्थ के लिए। अब मैंने डाल दिए हैं तीन टेबल स्पून ऑफ पानी। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसका बैटर भी जो है वो हमको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, ये थोड़ा गाढ़ा होना चाहिए बैटर। अब मैं दो स्पून की सहायता से मेरे इस बैटर को अपम स्टैंड के वेल्स में जो है वो डाल रही हूँ। इसमें बिल्कुल हल्का सा हम तेल पोर करेंगे, इसको नीचे की साइड से हम होने देंगे और उसके बाद आप देखिएगा अच्छे से आपके pakoras जो है वो रेडी हो जाते हैं। तो ये तो थे Dialysis पेशेंट्स के लिए हेल्दी रेसिपीज़ जो कि क्विकली बन सकते हैं। अगर ऐसी और रेसिपीज़ आप पाना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर आप पा सकते हैं पूरा का पूरा therapeutic diet cooking course dialysis patients के लिए, जिसमें आपको ना कि केवल लंच और डिनर, इवन ब्रेकफास्ट और इवनिंग स्नैक के मेन्यूज़ एंड ऑल्सो आपको डिज़र्ट्स के मेन्यूज़ भी मिल सकते हैं। इनकी जानकारी आप पा सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में। मुझे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए and thank you for watching.